BEAT THE STREET. मैं हूं सीए सुदर्शन भंडारी और आज हम बात करने वाले हैं brightcom group के बारे में। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही सीरियस FRAUD जो कि मार्केट को ना ही पता है और ना ही कोई इसके बारे में बात कर रहा है। So let's discuss about something very interesting about the promoter stake sale जो कि सीक्रेटली किया गया है और मार्केट को इसकी कोई खबर नहीं है। So we will discuss about this particularly. हम लोग ऑलरेडी brightcom group पे काफ़ी ज़्यादा काम कर रहे हैं। We are doing trying to do all the kind of forensic investigation and everything what are good and bad in the company to make people aware. So हमारा ये जो थ्रेड है जो आप Twitter पे देख रहे हैं वो आप जाके ज़रूर फॉलो कीजिएगा। हम लोग वापस उस पर अपडेट करते आ रहे हैं। So we will bring a comprehensive video on Brightcom definitely by this end of the month. But अभी सबसे पहले बहुत ही सबसे ज़्यादा जो सीरियस इशू है brightcom में उसके बारे में हम बात करेंगे कि हाउ promoters are playing. ठीक है। So let's start with some of the our this video and अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो प्लीज़ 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 चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। चलिए तो अब अपन शुरुआत करते हैं एक यहाँ पे सबसे पहले स्टॉक एक्सचेंज में एक 5 अप्रैल 2022 को एक डिस्क्लोजर आता है। डिस्क्लोजर क्या आता है कि यहाँ पे बोला गया है कि 31 मार्च 2022 को सुरेश कुमार रेड्डी जो कि कंपनी के सीईओ हैं वो एक चार एलएलपीज के अंदर पार्टनर बन चुके हैं। ये फोर एलएलपीज वो हैं जो कि इस कंपनी के अंदर करीबन करीबन 15 टू 16% स्टेक होल्ड करता है as a public share holder. अब जैसे ही सुरेश कुमार रेड्डी इसके अंदर पार्टनर बन गए हैं तो ये अब आपका प्रमोटर ग्रुप के अंदर आ जाएगा। So these four LLPs will be now considered as a promoter company, promoter group company यहाँ पे मानी जाएगी। ठीक है, पहली बात तो ये। दूसरी बात ये, ये कब से मानी जाएगी? मार्च 2022 से। क्या जनवरी 22 या फिर जब दिसंबर 22 में इनका पब्लिक शेयर होल्डिंग का फिगर आया था तब माना जाएगा कि नहीं? ठीक है, सो अब ये चार कंपनी को यहाँ पे प्रमोटर ग्रुप में इंडक्ट कर दिया गया। But I want to tell you one thing, बहुत सारे लोग ये मान रहे थे कि इससे प्रमोटर का स्टेक बढ़ गया है, प्रमोटर ने शेयर खरीद लिया, ऐसा नहीं हुआ है। यहाँ पे सुरेश कुमार रेड्डी केवल पार्टनर बन रहे हैं with paying some of the amount by bringing some capital in that LLPs. इसका मतलब ये नहीं है कि उन्होंने शेयर मार्केट से खरीदे हैं। ठीक है, पहली बात तो ये मैं आपको बता दूं। दूसरा ये भी नहीं है कि वो कितने रुपए, अभी आपको ये भी नहीं पता उन्हें कोई रुपए दिए हैं क्या इसमें पार्टनर बनने के लिए। ठीक है, हो सकता है उनकी जेब से कुछ भी रुपया नहीं गया हो। और सबसे खास बात ये है कि ये जो चार कंपनीज हैं ये पिछले प्रेफरेंशियल इशू के अंदर यहाँ पे पब्लिक शेयर होल्डर बनाई गई थी। ठीक है, मतलब ये जो चार कंपनियां हैं इनको बेसिकली प्रेफरेंशियल इशू के थ्रू लेके आया गया था। सो डेफिनेटली प्रमोटर और इन चार एलएलपीज का ऑलरेडी एक रिलेशन था जो कि कभी डिस्क्लोज नहीं किया गया, जबकि ideally you should disclose your some of the controls whatever you hold. ठीक है, ठीक है, तो पहली बात तो ये यहाँ से स्टार्ट किया गया प्रमोटर ने खेला। सबसे पहले पाँच अप्रैल को एक डिस्क्लोजर दिया जहाँ पे उन्होंने बोला हम यहाँ पे चार पब्लिक एल एल पीज में अब यहाँ पे पार्टनर बन गए, तो वो अब चार एल एल पीज आपकी बेसिकली किस में आ जाएंगी, प्रमोटर एंटिटी में आ जाएंगी। बट व्हाट हैपन, चलो अब वो चार एल एल पीज का जो स्टेक था ना वो करीबन कितना हुआ था, पंद्रह परसेंट हुआ था, ठीक है। या पूरा है ना रिकंसिलेशन देख सकते हो, I tell you very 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 important, please ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। और जो बहुत ज़्यादा Brightcom group में बिलीव करते हैं ना उनके लिए ये स्पेशली वीडियो है। आ, देखो ये चार एल एल पीज बने, ठीक है। इससे अब कंपनी का कितना परसेंट स्टेक बढ़ना चाहिए था, लगभग लगभग पाँच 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 पाँच, तो मिला के कितना, लगभग पंद्रह परसेंट स्टेक बढ़ना चाहिए था। कितना, जैन ट्वेंटी टू जब लास्ट डिस्क्लोजर दिया था शेयर होल्डिंग का, तब से लेके मार्च ट्वेंटी टू तक यहाँ पे शेयर होल्डिंग में पंद्रह परसेंट का इजाफा होना चाहिए था प्रमोटर स्टेक के अंदर, ठीक है। अज्यूमिंग कि प्रमोटर ने कोई भी स्टेक नहीं बेचा है, क्योंकि सेबी को कोई डिस्क्लोजर नहीं है, एस एस टी या फिर इनसाइडर ट्रेडिंग में इसका कोई भी डिस्क्लोजर नहीं है, आप कहीं पे भी जाके देख लीजिए, ठीक है। सो पंद्रह परसेंट स्टेक बढ़ना चाहिए था। अब आपको मैं शेयर होल्डिंग पैटर्न का आपको रिकंसिलेशन बताता हूँ। पहला जो शेयर होल्डिंग पैटर्न का रिकंसिलेशन था नाइनटीन परसेंट स्टेक, ठीक है। पहले जैन ट्वेंटी टू में जब इनने एक प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट के आसपास जब हुआ था तो जैन ट्वेंटी टू में इन्होंने एक शेयर होल्डिंग डिस्क्लोज किया था, जैन ट्वेंटी टू में नाइनटीन परसेंट था। मार्च ट्वेंटी टू में कितना हुआ, एटीन परसेंट। स्टेक कम कैसे हो गया, डेढ़ परसेंट से स्टेक कम कैसे हो गया, पहली बात तो ये। और चलिए डेढ़ परसेंट कम भी हुआ तो प्रमोटर ने स्टेक सेल का डिस्क्लोजर दिया क्या, नहीं दिया। There is no disclosure about it first of all, ठीक है। अब यहाँ पे लोगों आइडियली क्या होना चाहिए था, अगर प्रमोटर कोई भी स्टेक नहीं बेचता और जैसे कि उन्होंने जो कोई क्योंकि कुछ डिस्क्लोज नहीं किया है, तो 19 प्लस 15 लगभग लगभग मेरा जो स्टेक था वो करीबन बढ़ बढ़ा के 36% के आसपास पहुंच जाना चाहिए था, ठीक है। बट ऐसा नहीं हुआ। अभी आपने देखा स्टेक तो डेढ़ परसेंट से कम हो गया। अब मैं आपको एक बहुत सिंपल गणित समझा देता हूँ, आप लोग एक बहुत सिंपल चीज़ समझो क्या हुआ है। देखो प्रमोटर ने अपने जो पुराने प्रमोटर्स थे, दीज, ये जो ग्रीन वालों को छोड़ दीजिए, ये जो चार लोग हैं इनको आप यहाँ पे छोड़ दीजिए, ठीक है, इनको हटाएं। अब जो पहले के प्रमोटर्स थे जो जैन ट्वेंटी टू में प्रमोटर ग्रुप का पार्ट बनते थे, फॉर एन एग्जाम्पल मैं बात करता हूँ सुरेश कुमार रेड्डी की। सुरेश कुमार रेड्डी के पास पहले यहाँ पे 7.96% स्टेक था, अब उनका स्टेक 0.86 हो गया। He has approximately sold 90% of its holding, ठीक है। चलिए आपकी बात मैंने मान ली कि उन्होंने कहीं और होल्डिंग बढ़ा ली होगी, बट टोटल में कभी इनकी होल्डिंग बढ़ी ही नहीं। डेफिनेटली प्रमोटर्स ने स्टेक बेच दिया और यहाँ पे कोई डिस्क्लोजर नहीं दिया गया। और मैं आपको बता दूं ये सब कब हो रहा है, ये सब उस क्वार्टर के अंदर हो रहा है जब यहाँ पे they were hiding the information of SEBI forensic audit. So they definitely know, और उन्होंने डेफिनेटली या तो इस बेसिकली न्यूज़ से पहले ही बेच दिया है ठीक है, and they have just taken out their money, ठीक है। तो अगर अपन समझे कि ऐसा कितने भैया भैया आप घपला बताइए कि सर घपला कितने रुपए का हुआ होगा या कितने परसेंट स्टेक का घपला हुआ है, तो मैंने क्या किया, बहुत सिंपल चीज़ करी। जो जैन 22 में स्टेक लेके बैठे थे लोग बाग, जो प्रमोटर में स्टेक होल्डर थे प्रमोटर ग्रुप के, उनका शेयर होल्डिंग मैंने मार्च 22 में उनका कितना स्टेक हो गया उससे कंपेयर किया, ठीक है। मैंने केवल सिंपल सिंपल कंपैरिजन किया और मुझे क्या मिलता है, जो बंदे का 19% स्टेक था, ठीक है, अपन ने बात करी थी 19% स्टेक है, ये सारे वो लोग हैं जो जैन 22 में स्टेक लेके बैठे थे, एक्सेप्ट दोज फोर एंटिटीज जो एलएलपीज में पार्टनर बन के प्रमोटर ग्रुप बन गई। इन लोगों का नाइनटी, 19% का यहाँ पे स्टेक था, ठीक है, आप नीचे स्क्रीन पे देख सकते हो। अगर मार्च 22 का मैं स्टेक देखूं तो इन लोगों का जो स्टेक रह गया है वो केवल और केवल 2.95% स्टेक रह गया है, ठीक है। आप यहाँ पे अगर स्क्रीन पे देख सकते होंगे 19% स्टेक से सीधा 2.95% हो गया है। अगर आप किसी भी बात करें, यहाँ पे जो विजय कुमार हैं वो भी काफ़ी बड़े, I think he is also in the management, I think वो सीईओ हैं, ठीक है। और सुरेश कुमार रेड्डी तो एमडी और चेयरमैन, मतलब बेसिकली कंपनी करता धरता है। उन्होंने अपने लगभग लगभग आप समझिए 19% स्टेक से सीधा आपने 17% स्टेक बेच दिया, ठीक है। आप समझ गए मेरी बात, नाइनटीन, सत्रह परसेंट स्टेक मैंने बेचा एक लिस्टेड एंटिटी के अंदर without disclosing to the SEBI at the time जब मैं सेबी, मैं पूरे मार्केट, पब्लिक शेयर होल्डर्स, पूरी कंपनी से, स्टॉक एक्सचेंज से एक बहुत बड़ी इंफॉर्मेशन हाइड कर रहा था, मैंने उस समय ये स्टेक सेल किया है। So it is a very very smart trick. अब ये स्मार्ट ट्रिक कैसे सक्सेसफुल हुई, क्यों लोगों को पता नहीं चला? देखो लोगों ने क्या किया, लोगों का हमेशा क्या होता है, आप स्क्रीनर डॉट इन या फिर कहीं पे भी आप स्टेक को कंपेयर करते हो, प्रमोटर का स्टेक को, तो अपन क्या देखते हैं, पिछला स्टेक कितना था, अभी स्टेक कितना है, हमेशा यही कंपेयर करते हैं। कभी भी अपन सिंगल प्रमोटर एंटिटी को कंपेयर नहीं करते हैं। तो क्या किया प्रमोटर ने, क्या किया, एक बहुत सिंपल डिसीजन लिया। 31 मार्च 2022 को उन्होंने अनाउंस कर दिया कि चार public share, share holder entities L L Ps के अंदर प्रमोटर पार्टनर बन गए हैं, तो अब वो प्रमोटर ग्रुप में आ जाएंगी। जितना उनने स्टेक बेचा लगभग उसके आजू बाजू का उनने बेसिकली प्रमोटर में ऐड करवा दिया। तो आपको हमेशा जो बेसिकली शेयर होल्डिंग दिखेगा, कभी भी आप यहाँ पे बाद में भी देखोगे तो लोगों को, किसी को भी देखोगे, अगर किसी ने इतना डीप डाइव नहीं किया होगा तो उसको क्या लगेगा, 19% से 18% स्टेक हो गया है, केवल 1.5% ही तो स्टेक बेचा है। चलिए, तो ये है था सबसे मेन मुद्दा, ठीक है। अब ऐसा पहली बार हो रहा है क्या? नहीं नहीं नहीं, ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है। मैं आपको बताऊं, यहाँ पे इन लोग ने पहले भी किया था। So this is one of the matter in 2013 and 14 via SEBI order released in 2019, the promoter have not disclose these kind of stake sales then also, ठीक है। तो ये एक हिस्ट्री रही है। अच्छा, प्रमोटर कभी है ना पार्टिसिपेट नहीं करते प्रेफरेंशियल इशू में, ये इनका हिस्ट्री रहा है। No skin in the game. मैं एक और आपको सिंपल एनालिसिस हम लोग ने किया था, I will tell you that also. यहाँ पे हमने पूरा है ना थ्रेड में बहुत सारी चीज़ें लिखी, आप डेफिनेटली प्लीज़ हमें Twitter पे फॉलो करके ज़रूर देखिएगा। इवन हम लोग Telegram पे लगातार इन तरह की कंपनीज के बारे में बताते रहते हैं। बट ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है। देखो, ये पिछले 10 साल का है ना अपना bcg का चार्ट है, ठीक है।
जब जब बुल रन आया है, देखो bcg के पूरे हिस्ट्री में तीन बार अभी दस साल के अंदर, पिछले दस साल के अंदर तीन बार बुल रन आया है, ठीक है, तीन बार बुल रन आया, तीनों बार एक चीज़ बहुत बहुत कॉमन है, प्रमोटर पहले तो स्टेक खरीदते हैं, बुल रन के टाइम पे स्टेक बेच देते हैं। डेफिनेटली यू कैन अंडरस्टैंड कि जब लगभग है ना नवंबर, आई थिंक जनवरी, जन, जैन ट्वेंटी के आसपास, जैन ट्वेंटी के आसपास प्रमोटर का स्टेक कितना था, थर्टी सिक्स परसेंट के लगभग। आज की तारीख में स्टेक लगभग फोर्टीन, आई, आई, एटीन परसेंट के आसपास आ गया। This is at the steepest, आपने देखा होगा तो बेसिकली ये सबसे खतरनाक बुल रन था bcg के हिस्ट्री में। और इसी के साथ प्रमोटर का स्टेक भी सबसे लो पे चल रहा है। पिछले दस साल में कभी भी उन्होंने अपना स्टेक है ना तीस परसेंट से या बीस पच्चीस परसेंट से कभी नीचे नहीं लेके गए, अभी सीधा अठारह परसेंट पे स्टेक आ चुका है। And they are doing it very in a manipulative way and in a very very smart way, ठीक है। सो मैं आपको क्या बताना चाह रहा था इस चार्ट से कि जब जब बुल रन आया प्रमोटर ने अपना स्टेक खाली बेचा है और यहाँ पे माल रिटेल इन्वेस्टर्स को चिपका है। मैं आई डेफिनेटली अंडरस्टैंड कि यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर्स को यहाँ पे इस कंपनी से बहुत ज़्यादा लगाव है। They believe in the dreams, they believe in the narratives, but please please I I very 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 simple request I have to check the fundamentals. Numbers को देखिए, नैरेटिव्स को मत देखिए। जो बोल रहे हैं, जो कर रहे हैं, उसमें बहुत फ़र्क होता है, ठीक है। अगर अपन बात करें तो मैं आपको एक बहुत सिंपल चीज़ बताता हूँ। दो हज़ार दस में इनने एक बहुत ही शानदार कंपनी खरीदी थी लाइकॉस करके। पिछले दस साल से वो लाइकॉस जिस कंपनी, जिस आदमी से खरीदा था ना, उसका पेमेंट नहीं कर पाया, आधा भी पैसा दिया है। और हर बार मैं इवन मैंने ना दो हज़ार पंद्रह सोलह की भी कॉन कॉल देखी, सत्रह अठारह की भी देखी, हर बार मैनेजमेंट क्या बोलते हैं, we are just trying to resolve resolve resolve. वो उस मैटर को रिसॉल्व ही नहीं कर पाए। और यूएस के कोर्ट ने उनको ऑर्डर दे रखा है कि आपको ये कंपनी वापस उस प-, प-, पुराने ओनर को देनी पड़ेगी। I am just trying to say promoter integrity पे मैं आपको कमेंट करके बता रहा हूँ कि क्या हो रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, हम लोग डेफिनेटली पूरे इसका एनालिसिस करेंगे ही करेंगे। आ, और भी सारी आपको चीज़ें बताऊंगा। आप अभी अगर आपको बिल्कुल एग्जैक्टली जानना है तो प्लीज़ आप हमारा ये जो पूरा थ्रेड बनाया हम लोग ने, आप देख सकते हो brightcom the darkside. अगर आपको मैं दिखाऊं, ये हमने पूरा स्टार्ट किया था जब से ये सब चीज़ें होना स्टार्ट हुई है। So Brightcom group the dark side about it. So please आप ये पूरा थ्रेड पढ़िएगा, हम लोग इस पर लगातार रोज़ अपडेट करते हैं because we want to bring the facts and the reason. Because मैं, मेरा, मेरा एक पर्सनल मानना है कि एक मल्टी बैगर स्टॉक होल्डर या फिर एक पेनी स्टॉक होल्डर को समझाना बहुत बहुत डिफिकल्ट होता है, ठीक है। So I will bring all the reason facts so that I will give you more, more than 10 reasons to avoid Brightcom Group. आज मैंने आपको एक सीरियस रीजन बताया कि कैसे प्रमोटर ने इसके बारे में कभी डिस्क्लोज ही नहीं किया and nobody is going to talk about it. अभी तक इसके बारे में कोई बात ही नहीं कर रहा है। And if you want some market experts to talk about it, then please share this video or please share this thread. You can share that, uh, definitely as much as you can, ठीक है। And the morning context करके एक यहाँ पे वेबसाइट है, they are, uh, very very good at, uh, doing fraud analysis and forensic audit. उन्होंने सबसे पहले पॉइंट आउट किया था। और मैं आपको मज़े की बात बताऊं, संजय शर्मा करके एक रिटेल इन्वेस्टर है जिन्होंने ये पूरा का पूरा जो प्रमोटर का घपला था ये सबसे पहले आइडेंटिफाई किया था। So I want to tell you very very simple thing कि रिटेल इन्वेस्टर से भारी आदमी कोई है नहीं, पहली बात तो ये, और उनसे पागल आदमी भी कोई नहीं है। The, the smartest investor is the retail investor and the most dumbest investor is also the retail investor. You have to decide what you want to do, ठीक है। बहुत सारे Social Media पे या फिर आप देखेंगे बहुत सारे इन्वेस्टर फोरम्स पे brightcom को बहुत ज़्यादा चलाया जाता है। मैं आपको बहुत सिंपल से एग्जांपल देता हूँ। हमने इससे पहले धनी सर्विसेज, ठीक है, अ, जिसका पूरा मतलब, अ, बेसिकली स्टॉक ही 90% डाउन है, इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस की बात कर लें, या फिर हम बात करें, अ, थ्री आई इन्फोटेक की बात करें, या फिर रतन इंडिया एंटरप्राइजेस की बात करें, इन चारों कंपनी पे एक समय में इन्वेस्टर बहुत ज़्यादा बुलिश थे। They, they gives, uh, all kinds of narratives की ये, ये टारगेट है, ये रेवेन्यू है, ये है, वो है। These are never achieved and वो आज सारे स्टॉक डाउन है। एंड आप brightcom में देख लीजिए ना कितनी सारी प्रॉब्लम है। I can tell you numerous problems, ठीक है, but I don't want to go in this basically video because ये वीडियो स्पेसिफिकली प्रमोटर की इंटीग्रिटी और प्रमोटर की स्टेक सेल पे हमने फोकस किया है। सो डेफिनेटली, अच्छा कोई हमारे से राय पूछता है कि क्या करना चाहिए, भैया ऐसी कंपनियों में तो मेरा, मेरा मान, मा-, मानना बहुत सिंपल है, एक कंपनी के अंदर कॉर्पोरेट गवर्नेंस का होना सबसे ज़्यादा और one of the only and the one of the most important factor. एक कंपनी के अंदर अगर प्रमोटर सच्चा है, कंपनी के साथ सच्चा है, अपने शेयर होल्डर के साथ सच्चा है, अपने अदर स्टेक होल्डर्स के साथ सच्चा है, तो वो उसको basically he can make dust from the, he can make diamonds from the dust and he can, और अगर वो ख़राब है तो वो कंपनी कभी भी कहीं पे भी जा सकती है, ठीक है। So promoter integrity and the corporate governance is the very very important issue. अगर brightcom में सब कुछ इतना ही सही है तो प्रमोटर अपने लगातार स्टेक क्यों कम कर रहे हैं? प्रेफरेंशियल इशू दो बार किए दो साल के अंदर, एक भी बार पार्टिसिपेट नहीं किया है, ठीक है। So please understand the game of promoters who are trying to play with you third time. I can say in last 10 years they are playing with you third time. You cannot win in their own game, in their own ring. I'll tell you very very frankly, ठीक है। बहुत सारे इंडिया में प्रमोटर फ्रॉड्स होते हैं, आधे तो पता ही नहीं लगते हैं, आधे में इन्वेस्टर कब गायब हो जाते हैं। This is the very very simple and common thing in all kind of penny and you know, uh, speculative और मैनिपुलेटेड स्टॉक्स, ठीक है। Avoid these kind of shares. मैं हर बार बोलता हूँ बाय लार्ज कैप स्टॉक्स अगर आपको ज़्यादा नॉलेज नहीं है, बढ़िया बढ़िया कंपनी लीजिए जिनका बढ़िया प्रूवन ट्रैक रिकॉर्ड है। अरे मैं आपको बोल रहा हूँ टाटा एलेक्सी, दीपक नाइट्राइट, ऐसी कंपनियों को लो, डी मार्ट को लो जो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा चल चुकी है, फिर भी उनको ले लो। आप लंबे समय में डेफिनेटली उनमें पैसा बनाओगे। एटलीस्ट टाटा एलेक्सी में इस तरह की सिचुएशन कभी नहीं आएगी, ठीक है। So please understand the game and make, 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 you know reason, आप एक फैक्चुअल डिसीजन लीजिए, ठीक है। And believe in the truth, don't believe in narratives या dreams whatever everybody is showing, okay. आप समझिए कि क्या चीज़ें हो रही है और किस तरीके से हो रही है। आपने अगर देखा होगा तो इसके बारे में अनिल सिंघवी जी हैं, ठीक है, फिर यहाँ पे मंगलम मालू हैं जो कि सी एन बी सी से हैं और एक जी बिजनेस से, दोनों ने इसके बारे में बहुत ज़्यादा अभी, आ, हाल ही में इतना ज़्यादा बोला है। Even most of the market experts are trying to face it about it, ठीक है। सो प्लीज़ अंडरस्टैंड कि जब बहुत सारी चीज़ें एक साथ होती है ना तो फिर वो, अ, कभी ना कभी, आज नहीं तो कल, एक डेफिनेटली इंपैक्ट आएगा आएगा। And I would always avoid, avoid, avoid और always advise to exit the stock, ठीक है। हो सकता है कल को इसमें दस परसेंट का सर्किट लग जाए, पाँच परसेंट का सर्किट लग जाए, but think about long term. These companies will not going to give you a long term perspective. कोई यहाँ पे कोई भी गेन की, अ, वो नहीं है, ठीक है। किसी को सर्किट वर्किट का शौक है, अपर सर्किट लोअर सर्किट बहुत पसंद है तो लीजिए। Even T T M L was a great stock send कि ये बहुत कुछ होगा, उसमें भी कुछ नहीं हुआ ना, आज स्टॉक कहाँ से कहाँ गया है, ठीक है। सो अंडरस्टैंड, जहाँ, जहाँ पे चीज़ें आपको नहीं समझ में आ रही ना, when the fundamentals are not matching with the price, definitely you should avoid that kind of stocks. So ये वीडियो यहीं खत्म होता है, इस पर ज़्यादा बात नहीं करेंगे। डेफिनेटली आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, Twitter पे हमें फॉलो कर लीजिए और Telegram पे आप च-, हमें ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। ऑटोमेटेड न्यूज़ फीड है जहाँ पे सभी तरह की न्यूज़ वगैरह सभी न्यूज़ सोर्सेज से आती है। हम लोग बहुत सारी चीज़ें उस पर डालते रहते हैं। And definitely we will going to make a continuous update on this Brightcom group, ठीक है। आप हमें Twitter पे फॉलो करके रखिएगा और Telegram पे भी। And once our full analysis will be completed, इसकी अर्निंग्स के बाद हम लोग ट्राई करेंगे इस वीडियो को रिलीज़ करने का, तो हम लोग definitely full proof fraud investigation करेंगे, जैसे हमने थ्री इन्फोटेक, धनी सर्विसेज, इंडिया बुल्स हाउसिंग या फिर रतन इंडिया का किया है, ठीक है। सो तब तक के लिए आप पूरा हमारे थ्रेड जरूर पढ़िएगा, इसमें बहुत सारी बातें, लगभग दस रीज़न तो ऑलरेडी हमने यहाँ पे भी दे रखे हैं, ठीक है। So you can definitely follow us. And ये वीडियो यही खत्म होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब जरूर करें और प्लीज़ बढ़िया बढ़िया जगह पैसा लगाइए। Always remember one thing, capital protection is much more important than capital appreciation. Thank you so much.